अम्रुता की कहानी प्रस्तावना, इस वीडियो में हम देखेंगे की पेड़ हमारे परियावरन के लिए कितने जरूरी है और अम्रुता ने अपने गाउं के पेड़ों को कैसे बचाया जिया आज घर पर अकेली है क्योंकि जिया की मम्मी अभी तक आफिस से नहीं आई है जिया चुपचाप अपने टेबल पर बैट कर होमवक कर रही है और बोबो भी उसके साथ है तब ही जिया को कुछ चिडियों की आवाज सुनाई देती है वो उठके खिड़की से बाहर देखती है अरे बोबो देखो उस पेड़ पर कितने सारे पक्षी है और वो कितने सुन्दर है बोबो मुझे तो वो पेड़ बहुत पसंद है क्या वो तुम्हें भी पसंद है अरे मम्मी आज आपको आने में इतनी देर कैसे हो गई जिया आज मैं आफिस के बाद विक्षा रोबन करने गई थी इसलिए मुझे आने में देर हो गई अं विक्षा रोबन पर क्यूँ जिया आज पर्यावरण दिवस है और इसलिए हम सब ने आज पेड़ लगा कर पर्यावरण को बचाने का संकल्प किया है मम्मी पेड़ हमारे लिए किस प्रकार जरूरी है ये पेड़ हमें ऑक्सीजन देती है हमें धूप से बचाते है जानवरों को घर देती है इनके और भी अनेक फायदे है लेकिन मम्मी जंगल में तो पहले से ही इतने सारे पेड़ होते हैं तो फिर हमारे कुछ पेड़ काटने से पर्यावरण को कैसे नुकसान हो सकता है तुम्हें क्या लगता है क्या कुछ पेड़ काटने से हमारे पर्यावरण को कोई नुकसान होता होगा नहीं जिया, अब तो पहले से पेड काफी कम हो गए हैं इसलिए हमारे परियावरण के लिए हर एक पेड बहुत जरूरी है जिया, तुम्हें खिड़की के बाहर वो पेड कैसा लगता है? मम्मी, मुझे तो वो पेड बहुत पसंद है माल लो, जिया, अगर उस पेड को कोई काट दे, तो तुम्हें कैसा लगेगा? मम्मी, मुझे तो बहुत बूरा लगेगा मगर इतने सुन्दर पेड को कोई क्यों काटना चाहेगा? हम, अच्छा, जिया, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ आ, कहानी? कैसी कहानी, मम्मी? जिया, ये है अमरिता की कहानी, ये एक सच्ची कहानी है आज से करीब तीन सो साल पहले, राजिस्थान में जोधपुर के पास खेजडली गाओं में एक अमरिता नाम की लड़की रहती थी मम्मी, ये खेजडली कैसा नाम है? क्या जिया की तरह तुम्हें भी ये नाम अजीब लगा? तुम सोच सकते हो, गाओं का नाम खेजडली क्यों पड़ा होगा? जिया इस गाओं में खेजडी के बहुत से पेड थे, जिसकी वज़े से ही उस गाओं का नाम खेजडली पड़ा था इस गाओं के लोग पेडों का अच्छी तरह से ध्यान रखते थे गाओं के सभी जानवर जैसे बंदर, हिरन, मोर सभी गाओं में बिना डरे घूनते थे हाँ, मम्मी, क्या गाओं के लोग जानवरों को बिल्कुल नहीं मारती थे? बिल्कुल नहीं जिया, गाओं के बुज़र्ग ये मानते थे कि अगर पेड है तो हम है पेड और जानवर तो हमारे बिना रह सकते हैं, पर हम उनके बिना नहीं अमरिता भी पेडों का खूब ख्याल रखती थी वो रोज एक पेड को चुनती और उससे कहती कि वो बहुत सुन्दर और ताकतवर है जो सबका ध्यान रखता है और वो उस पेड से बहुत प्यार करती है अमरिता की तरहा गाओं के दूसरे बच्चे भी पेडों से बहुत प्यार करते थे कुछ सालों बाद अमरिता बड़ी हो गई एक दिन उसने देखा कि कुछ अजनबी लोग कुलहारी लेकर गाओं में घूम रहे थे कुलहारी लेकर? मम्मी, वो लोग कौन थे? जिया, वो लोग राजा के आत्मी थे वो राजा के महल के लिए लकडिया काट कर ले जाने वाले थे अमरिता को जैसे ही ये पता चला तो वो उस पेड से लिपट गई जिसे वो लोग काटने वाले थे अमरिता के ऐसा करने पर भी वो लोग नहीं रुके उन्होंने कुलहारी से वार किया कुलहारी के एक वार से ही अमरिता घायल होकर गिर गई पर फिर भी अमृता ने पेड को नहीं छोड़ा ये देखकर गाओं के बाकी लोग भी पेडों से लिपट गए और अमृता की तरहा ही गाओं के करीब तीन सो लोगों ने पेडों के लिए अपनी जान दे दी हाँ? क्या? तीन सो लोगों ने अपनी जान दे दी? हाँ जिया ये तो बहुत बुरा हुआ उसके बाद क्या हुआ मम्मी जिया जब राजा को इस घटना का पता चला तो उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि लोग पेड़ों के लिए अपनी जान कैसे दे सकते हैं इसलिए वो उस गाउं में खुद आये और लोगों का पेड़ों के लिए प्यार देखकर वो बहुत प्रभावित हुए राजा ने आदेश दिया कि उस गाउं में ना तो कोई पेड़ काटेगा और ना ही शिकार करेगा क्या तुमने कभी शिकार करने वालों के बारे में सुना है? तुम्हें क्या लगता है? वो शिकार क्यों करती होंगे? जिया, आज 300 साल बाद भी लोग इन पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं इन लोगों को विश्नोई कहा जाता है और जिया, रेगिस्तान में होते हुए भी ये इलागा बिलकुल हरा भरा है हम, अब मैं समझी की पेड़ हमारे पर्यावरन के लिए कितने जरूरी है और साधारन लोग किस तरह से पेड़ों की रक्षा कर सकते हैं मम्मी, जिया की ये बात सुनकर बहुत खुश थी मम्मी, मैं भी आज एक पेड़ लगाना चाहती हूँ पर मेरे पास तो कोई पेड़ ही नहीं है अ, अरे जिया, मैं तो बताना भूल ही गई मैं तुम्हारे लिए एक तोफा लेकर आई हूँ हाँ, कैसा तोफा मम्मी? मैं तुम्हारे लिए ये छोटा सा पेड़ लेकर आई हूँ हाँ, मम्मी, ये कितना सुन्दर है मैं इसी ले जाकर हमारे बगीचे में लगा देती हूँ बहुत अच्छे जिया आओ बोबो, तुम भी चल कर सीख लो कि पेड़ कैसे लगाते हैं साराज, इस वीडियो में हमने देखा कि पेड़ हमारे परियावरन के लिए कितने जरूरी है और अमरुता ने अपने गाव के पेड़ों को कैसे बचाया